Jasmine भसीन ने आखिर क्यों कर दी वॉलंटरी एग्जिट की बात? क्या Jasmine भसीन show क्विट करने वाली हैं? क्या है पूरी खबर बताऊंगी आपको इस वीडियो में। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे चैनल पर। आपको बता दें कि अली गोनी और Jasmine भसीन के बीच बातें होती हैं। जैसा आप सभी को पता है, फिलहाल इस हफ्ते चार कंटेस्टेंट नॉमिनेटेड हैं, चारों स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट हैं और वो हैं रुबीना, अभिनव, Jasmine और अली गोनी। ऐसे में ये चारों कंटेस्टेंट नॉमिनेटेड हैं। अब ये जो डर है एविक्शन का, ये सभी के दिलो दिमाग में छाया हुआ है। अली गोनी Jasmine भसीन से बातों बातों में कहते हैं कि इस हफ्ते ऐसा लग रहा है जैसे मैं एविक्ट हो जाऊंगा, क्योंकि बाकी सब तो स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट है। देखा जाए तो रुबीना, अभिनव, Jasmine तो भी सभी स्ट्रॉन्ग है, मैं हो सकता है एविक्ट हो जाऊं, लेकिन Jasmine तुम अच्छे से खेलना, बहुत ही अच्छे से खेलना, आगे तक बढ़ना और show में बिल्कुल आगे जाना और तुम ही विनर बनना। इस तरीके से अली गोनी समझाते हैं Jasmine को। लेकिन Jasmine कह देती हैं कि अगर तुम घर से बेघर हो गए तो मैं वॉलंटरी एग्जिट कर जाऊंगी, show को, show को छोड़ दूंगी, मैं बिल्कुल भी show में आगे नहीं बढ़ूंगी। अब इस बात को निकी तंबोली सुन लेती है, जिसके बाद निकी जाकर रुबीना से डिस्कस करती है ये बातें, जिस पर रुबीना और निकी ये निकी ये कहती है कि Jasmine कितनी वीक पड़ जाती है जब अली गोनी जा रहे हैं तो वो भी show क्विट करने की बात करती है, जिस पर रुबीना ये तक कहती है कि मैं और अभिनव भी खेल रहे हैं, हम दोनों भी एक दूसरे के, के कंटेंडर्स हैं, लेकिन मैंने कभी ऐसा ना बोला कि जब अभिनव चला जाएगा तो मैं भी चली जाऊंगी, अभिनव ने कभी ऐसा नहीं बोला कि मैं चली गई तो वो चला जाएगा, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। वहीं निकी भी यही कहती है कि आखिरकार Jasmine इतनी वीक कैसे हो सकती है, वीक वीक कैसे पड़ सकती है, अली के जाने से वो क्यों show क्विट कर रही है। तो ये तमाम बातें चल रही हैं। वेल गाइस, क्या कहना है आपका? क्या आपको लगता है कि Jasmine भसीन कर जाएंगी वॉलंटरी एग्जिट? इस खबर पर क्या है आपकी राय, कमेंट करके बताइएगा जरूर हमारे कमेंट सेक्शन में। तमाम बॉलीवुड और टीवी दुनिया से जुड़ी हर एक खबरों के लिए देखते रहिए हमारा चैनल।